नमस्कार, मैं हूं Dr. Uma Shree. मैं अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी भाई बहनों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कीजिए। यह बिल्कुल फ्री है, इसका कोई भी चार्ज आपको नहीं देना है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ मिथुन लग्न के बारे में। जो लग्न तीन नंबर से स्टार्ट होती है लग्न चार्ट में, उसे मिथुन लग्न कहा जाता है। इसका जो स्वामी ग्रह होता है वो बुध होता है। मिथुन लग्न के अंदर जो दूसरा घर है, जिसको कि हम धन स्थान बोलते हैं, उसके मालिक चंद्रमा बनते हैं। तीसरे घर के मालिक सूर्य बनते हैं, जो कि पराक्रम स्थान होता है। चौथे घर के मालिक बुध बनते हैं। चौथे घर में कन्या राशि पड़ती है, यही बुध की उच्च राशि भी है। पंचम भाव में तुला राशि पड़ती है, इसके मालिक शुक्र बनते हैं। छठे घर में मंगल की राशि पड़ती है। सातवां घर जो होता है उस वो सप्तमेश जो बृहस्पति होता है। अष्टम और नवम भाव के स्वामी शनि बनते हैं। दशम घर के स्वामी फिर बृहस्पति बनते हैं, मीन राशि पड़ती है। इलेवेंथ हाउस में मेष राशि पड़ती है, उसके स्वामी मंगल हैं। और द्वादश भाव में द्वादश भाव में पड़ती है वृषभ राशि और उसके मालिक बनते हैं शुक्र। मिथुन लग्न में जो केंद्र त्रिकोण स्थान है, मतलब एक, चार, सात और दस, इन दोनों जो चार भाव हैं इनके स्वामी बनते हैं बुध और बृहस्पति। मिथुन लग्न में जो बृहस्पति की स्थिति है, बृहस्पति केंद्राधिपति दोष से ग्रसित होते हैं, इसलिए मिथुन लग्न में बृहस्पति बहुत शुभ फल नहीं करते हैं। लेकिन फिर भी यदि उनका प्लेसमेंट अच्छा है, सही जगह पे बैठे हैं, अस्त नहीं है, नीच के नहीं है, तो काफी कुछ अच्छे फलों की उम्मीद की जा सकती है। लेकिन मिथुन लग्न के लिए जो सबसे शुभ ग्रह है वो है बुध ग्रह। एक तो बुध ग्रह लग्नेश भी है, चौथे घर के भी मालिक हैं, लग्न केंद्र त्रिकोण दोनों होती है। इस तरह से बुध ग्रह तो शुभ होता ही है मिथुन लग्न के लिए। इसके अलावा जो शुक्र ग्रह है वो दो राशियों के स्वामी हैं। यहाँ पे एक राशि द्वादश स्थान में पड़ती है और एक पंचम स्थान में पड़ती है, पर बेसिकली पंचम स्थान का ही अधिक फल करते हैं। और मिथुन लग्न के लिए मैंने देखा है शुक्र की महादशा अगर शुक्र अच्छा बैठा हो तो बहुत अच्छी जाती है और शुक्र के द्वारा ही उनको जीवन में काफी सुख सुविधाएं अर्जित होती हैं। इसके अलावा जो तीसरा ग्रह है शनि, भाग्येश बनते हैं, भाग्य स्थान के मालिक हैं, लेकिन अष्टमेश भी हैं वो, तो कुछ कुछ क्षेत्र में अष्टम भाव का भी फल करेंगे वो और भाग्य का भी फल करेंगे। लेकिन उपाय करके कुल मिला के बुध, शुक्र और शनि ये तीन ग्रह मिथुन लग्न के लिए अच्छा फल करते हैं। और बृहस्पति की पोजीशन अगर ठीक है कुंडली में तो बृहस्पति भी अच्छा फल करते हुए देखे गए हैं। लेकिन केंद्राधिपति दोष होने से बृहस्पति के जो शुभ प्रभाव हैं वो कुछ परसेंटे परसेंट उनको कम ही मिलता है। इसके अलावा जो मिथुन लग्न के लिए जो सबसे परेशान करने वाला ग्रह होता है, जो कि बिल्कुल ही हिला के रख देता है, वो ग्रह है मंगल।
अगर मंगल की वजह से जातक मंगलिक है, मतलब यदि लग्न में, चौथे में, सातवें, आठवें या बारहवें घर में कहीं मंगल बैठ गया है तो मिथुन लग्न के जातक बहुत परेशान होते हैं, उनके जीवन को हिला के रख देता है। मिथुन लग्न में अगर लग्न में ही मंगल बैठा है तो बहुत क्रोधी स्वभाव का व्यक्ति होता है। उसको ये होश नहीं रहता है कि कब क्या बोलना है, किसको क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है, ये बिल्कुल ध्यान नहीं रहता है। इंसान अपने अहंकार में रहता है और यदि बुध भी कुंडली में कमजोर पड़ जाए तो व्यक्ति कई बार बहुत शत्रुता मोल ले लेता है लोगों से और उस, उसकी जो वाणी होती है वो संयमित नहीं होती है। किसको क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, यही उसकी परेशानी का कारण बन बन जाता है। कई बार कोई शरीर शारीरिक विकार वगैरह भी होता है, कोई चोट वगैरह लगने का भय होता है, अग्नि वगैरह का भी भय ऐसे व्यक्ति को होता है, दुर्घटना इत्यादि का भय भी होता है। इसके अलावा स्पेशली मंगल यदि अष्टम घर को देखे या अष्टम में बैठे तो भी दुर्घटना के योग बनाता है। इसके अलावा चौथे घर में यदि मंगल बैठा है तो सुख में कमी करता है, मिथुन लग्न के अंदर सुख में कमी कर देता है, व्यक्ति की माता से उसकी नहीं बनती है। इसके अलावा व्यक्ति खुद ही अपने कर्मों से व्यक्ति अपनी खुद अपनी ऐसी हरकत करता है जिसके द्वारा उसके घर के सुख में कमी आती है। इसके अलावा वो अपने घर को भी बहुत साफ सुथरा नहीं रखता, घर की परवाह नहीं करता, वो माँ की परवाह नहीं करता, घर की परवाह नहीं करता। और घर की परवाह से मतलब जैसे मैंने प्रैक्टिकली देखा है कि कई लोग पान खाते हैं, उनको थूकने की आदत होती है, घर को मतलब गंदा करते हैं, घर के गेट वगैरह बंद नहीं करते, घर में पेड़ पौधे होते हैं तो उनकी केयर नहीं करते। कुल मिला के उनको घर से अटैचमेंट नहीं होता, खुद उनके ही कर्म होते हैं जिसके द्वारा वो घर का सुख प्राप्त नहीं कर पाते। सप्तम भाव में यदि मंगल होता है तो जातक की अपने पति से थोड़ा तनाव रहता है, दाम्पत्य जीवन में कटुता बनी रहती है। लेकिन और ग्रहों की भी स्थिति देखनी होगी, यदि और ग्रह बढ़िया है तो थोड़ी बहुत समय परेशानी रहती है, उसके बाद रास्ते निकलते हैं। पति पत्नी के बीच प्रेम बहुत अच्छा रहता है, लेकिन ईगो टकराता है और ईगो के चलते परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अष्टम घर में मंगल होता है तो प्राय तलाकशुदा से कई बार शादी होती हुई देखी गई है, रिश्ते कई बार टूटते हैं, कई बार मनमाफिक जीवन साथी नहीं बैठता, कई बार जीवन में भटकाव इत्यादि भी ऐसी युवतियों के होता हुआ देखा गया या युवकों के होता हुआ देखा गया है। द्वादश भाव में यदि मंगल होता है तो भी ऐसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जीवन साथी से नहीं बनती है और कई तरह की परेशानियां पैदा होती है क्योंकि जातक मंगलिक हो जाता है और उसको एडजस्टमेंट में बहुत ज्यादा दिक्कत आती है। ये तो कुछ खास बात मैंने आपको बताई मिथुन लग्न के बारे में। इसके अलावा जो मिथुन लग्न के व्यक्ति होते हैं वो व्यापारिक मनोवृत्ति के होते हैं, मनी माइंडेड होते हैं, वो वाक चातुर्य के धनी होते हैं, वो बातों के द्वारा लोगों का दिल जीतते हैं। किस व्यक्ति को क्या बात पसंद है ये उनको, ये कला उनको बहुत अच्छी तरह आती है और व्यक्ति के मन माफिक शब्द निकालते हैं जिससे बहुत जल्दी उनके फॉलोअर हो जाते हैं, उनके दोस्त लोग बहुत बन जाते हैं। लेकिन हकीकत में वो जैसे होते हैं वैसा show नहीं करते हैं और बेसिकली ऐसे लोग मित्रता को पसंद भी करते हैं। काफी बड़ा इनका सर्कल होता है, हेल्पिंग नेचर के होते हैं ये लोग और लोगों के साथ मिलना जुलना बहुत इनको पसंद होता है, खाना पीना, घूमना फिरना और ये बहुत पसंद होता है इनको। एक प्रमुख शौक होता है वो इनको होता है कुकिंग का बहुत शौक होता है, गार्डनिंग का बहुत शौक होता है, पेड़ पौधे लगाना इन्हें बहुत ज्यादा पसंद होता है।
बहुत इंटेलिजेंट होते हैं। बुध की अगर अच्छी पोजीशन हो तो काफी ज्ञानी पंडित होते हैं और बहुत बुक्स को पढ़ने वाले होते हैं, बुक लिखने वाले होते हैं, कुछ पब्लिशर वगैरह होते हैं ऐसे लोग। जर्नलिज्म में इनको बहुत इंटरेस्ट होता है, जमाने की खबरों का इनको बहुत शौक होता है कि इनको बहुत से विषयों के ये ज्ञाता भी होते हैं और बहुत अच्छी बेसिकली नेचर होता है इनको घर के मामले में। यदि मंगलिक वगैरह नहीं हो और कुछ ग्रह इनके अच्छे सपोर्टिंग हो, बुध जैसे उच्च का हो जाए कन्या राशि में या बृहस्पति भी अच्छी पोजीशन में हो जाए, तो ऐसे व्यक्ति अपने घर को बहुत प्यार करते हैं, घर को सजाते संवारते हैं, घर में बहुत अच्छा माहौल रखने की कोशिश करते हैं और बहुत अच्छे दोस्तों से रिश्ता रखते हैं, रिश्तेदारों से भी अपना रिश्ता अच्छा रखते हैं। लेकिन फिर भी ये मन के गुलाम होते हैं, बहुत मूडी होते हैं। इनकी ट्यूनिंग हर किसी से नहीं बैठती है। जो इनके मन के हिसाब से लोग नहीं होते हैं उनसे व्यवहार नहीं रखते। जो लोग इनको, क्योंकि इनके मानदंडों पे किसी भी व्यक्ति को खरा होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि इनका स्वामी बुध है, बुद्धि इनमें कूट कूट की भरी होती है, काफी कुछ इनका स्वभाव पांच अंक के लोगों का जैसा होता है, तो इनको हर कोई व्यक्ति पसंद नहीं आता है। इनको एक सेट इन्होंने अपना मानदंड रखा होता है, उस पर जो आदमी फिट बैठता है वही इनके मित्रता के दायरे में आता है। तो मिथुन लग्न एक बहुत अच्छा लग्न है और ये काफी बौद्धिकता का प्रतिनिधित्व करता है। मिथुन लग्न के जातकों के लिए पन्ना एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, पन्ना पहनना चाहिए इनको। और इसके अलावा ये डायमंड वगैरह भी पहन सकते हैं, इनको सूट करता है। दशा के हिसाब से बाकी देख लेना चाहिए। बृहस्पति के रत्न पुखराज भी ये पहन सकते हैं। इन्हें मूंगा अवॉइड ही करना चाहिए, मूंगा इनके लिए अच्छा रत्न नहीं रहता है। इनको सूर्य की भी पूजा करनी चाहिए, सूर्यदेव की पूजा करने से भी इनको रिजल्ट्स काफी अच्छे मिलते हैं। और इनको व्रत वगैरह में फ्राइडे का व्रत कर सकते हैं, गुरुवार का व्रत कर सकते हैं, जो कि इनके लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इनकी उपासना, इनको विष्णु भगवान की उपासना करनी चाहिए। इसके अलावा ये कृष्ण भगवान की, लक्ष्मी माता की, इनकी भी पूजा कर सकते हैं, वो भी इनके लिए काफी फलीभूत होती है। रंगों में इनके लिए गुलाबी रंग, हरा रंग, सफेद रंग, काला रंग बहुत शुभ होता है। लाल रंग इनको अवॉइड करना चाहिए, लाल और केसरिया कलर ये इनको ज्यादा सूट नहीं करेंगे, इनको इन कलर ये अवॉइड करना चाहिए। भोज्य पदार्थों में इनको साबुत मूंग ग्रहण करना चाहिए, कांसे के बर्तन में इनको भोजन करना चाहिए, तो इसके द्वारा इनको जीवन में काफी सुखों की प्राप्ति हो सकती है। इनको बुध यंत्र पूजा में रखना चाहिए और बुध के तांत्रिक मंत्रों का जाप इनको करना चाहिए। इसके अलावा ये गणेश जी की पूजा भी इनके लिए विशेष फलदायी है। गणेश जी के मंत्रों का जाप इनको करना चाहिए, श्री यंत्रों यंत्र की इनको पूजा करनी चाहिए। इस तरह से उपाय करने से जीवन में ये काफी प्रगति कर सकते हैं। इसके अलावा इनको एक बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए, इनको अपने भेद कभी किसी को नहीं बताने चाहिए। ऐसा करने से ये मुसीबत में पड़ सकते हैं। हर किसी पर विश्वास विश्वास नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनके उनका पाला विश्वासघाती लोगों से होता है। इनके अपने रिश्तेदार इनकी पीठ में छुरा भोंकने वाले होते हैं, इसलिए इनको बहुत ही सावधानी पूर्वक काम करना चाहिए। बुध की अच्छी पोजीशन इन्हें एक अच्छा व्यापारी बनाती है। इसके अलावा बैंक बैंकिंग सेक्टर में जा सकते हैं, शिक्षा जगत में जा सकते हैं, ब्यूटी पार्लर का ये काम कर सकते हैं। काम इनको कोई भी सौंपा जाए बहुत ही एक सूझबूझ के साथ करते हैं। तो इस प्रकार से मिथुन लग्न के जो जातक होते हैं बहुत ही अच्छे होते हैं। आज का वीडियो मैं यही समाप्त करती हूँ। अगर आपको पसंद है तो लाइक शेयर जरूर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरे वीडियो को अगर आपको पसंद आता है तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये बिल्कुल ही फ्री है। बहुत बहुत धन्यवाद।